Hi guys, welcome back to my YouTube channel. मैं हूं Shubhin और आज हम बात करने वाले हैं कि किस तरह आपको रेगुलरली गर्म खाना मिल सकता है, क्योंकि ये बहुत बड़ा इशू रहता है और काफ़ी बारी खाना आपका गर्म नहीं रहता है जब तक आपके पास पहुंचता है या फिर जब तक आप खाते हैं। तो हम भी ये प्रॉब्लम बहुत फेस कर रहे थे अपने घर में। ये हमारा पुराना बेकार सा फूड के लिए हमारा खाने का फूड बॉक्स था जिसको हम यूज़ कर रहे थे, और इसमें स्टील वाले में बिल्कुल भी खाना गर्म नहीं रहता था और हमको बहुत बेकार लगता था। इवेंचुअली खाना ठंडा हो जाता था अगर आप तीन चार घंटे रह रहे हो। ऑब्वियसली खाने के टाइमिंग्स लेट होते रहते हैं, कभी ज़्यादा कभी कम, लेकिन उसके बाद हमको ये फील करा कि बहुत बेकार है। ये हम लोग जापान से लेकर आए थे, ZOJIRUSHI कंपनी है जिसके ये वैक्यूम सील पैक्स हैं, FOOD containers हैं जिसके अंदर आप खाना गर्म कर सकते हो। तो आज हम इसके बारे में बात करने वाले हैं और ये कैसे यूज़फुल है। तो ये अलग अलग साइजेस में आते हैं और अल्ट्रा अल्ट्रा गर्म रखते हैं आपका खाना। जो भी आपको खाना खाना है, जितना भी, मतलब अगर मान लो दालें हैं, सब्जियां हैं, सूखी सब्जी है, कुछ भी है, अगर आप इसके अंदर स्टोर करते हैं तो बहुत ज़्यादा गर्म रहते हैं। तो मेनली तीन ब्रांड्स हैं जिनको मैं ट्रस्ट करता हूँ। एक TIGER का प्रोडक्ट है जो बहुत अच्छा है, तो हमारे पास TIGER का भी है। ये तीनों मैं यूज़ कर चुका हूँ। इसके अलावा बाकी मैंने काफ़ी यूज़ करे हैं, मैं उनके नाम नहीं लेना चाहते, लेकिन वो इतने अच्छे नहीं हैं, बेकार हैं एक्चुअली। ये इतना आसान, इतना सस्ता प्रोडक्ट नहीं है। It is expensive but इसकी लाइफ पंद्रह से बीस साल है। आप एक बार ख़रीद लोगे बहुत बहुत साल चलेगा। हम लोगों को भी काफ़ी साल हो गए इनको इस्तेमाल करते हुए, तो मेरे को लगा कि ये प्रोडक्ट काफ़ी सही है, तो अभी मैं ये यूट्यूब फैमिली के लिए अपनी लेकर आया, जिससे कि ये उनको हेल्प कर सके और लोगों को अच्छा आइडिया एक लग सके कि भाई इस तरह की क्वालिटी का भी प्रोडक्ट है मार्केट में। एक्सपेंसिव है, दो ढाई हज़ार तीन हज़ार रुपये का आएगा। लिंक्स मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखे हैं, आप वहाँ से जाकर एक ट्राई करो खरीद कर, भले ही छोटा सा खरीदो, क्योंकि इनकी जो साइजेस हैं वो अलग अलग हैं। ये पॉइंट सेवन फाइव लीटर्स का है और ये भी, ये वाला भी जो हमारा है ये पॉइंट सेवन फाइव लीटर्स का है। तो ये इधर इसका है और ये इसका है। इसमें सबसे बढ़िया चीज़ क्या है, इसका जो ओपनिंग है वो इतनी बड़ी है कि आप आराम से इसको क्लीन कर सकते हो, कोई आपको सोचने की ज़रूरत नहीं है। हाथ पूरा अंदर तक जाता है आपका और क्लीनिंग के लिए बहुत बहुत ईजी है, बहुत आराम से है। प्लस लॉन्ग टर्म तक आपका खाना बहुत गर्म रहता है। अगर आप इसके अंदर कुछ ठंडा भी रख रहे हो तो ठंडा भी रहेगा। It's not like कि सिर्फ गर्म खाने के लिए ही है, ठंडा गर्म दोनों के लिए है और बहुत अच्छा रहता है। कभी कभार खाने में हल्की गैस बन जाती है तो आपका इसके ऊपर लिड भी दे रखी है जिसको आप खोल सकते हो और गैस यहाँ से निकल जाती है। क्लीनिंग वगैरह के लिए बहुत सही है। जब आप क्लीन कर रहे हो, इधर एक रबर वो दे रखी है लाइनिंग जिसको आप हटा सकते हो, तो रबर लाइनिंग आपकी हटेगी तो उससे और स्ट्रॉन्ग और अच्छे से आप पानी वानी मार के क्लीन कर सकते हो। तो बहुत सही प्रोडक्ट है। ZOJIRUSHI कंपनी है, Z O J I R U S H I. तो ये जापानीज़ कंपनी है जहाँ से हम लेके आए थे, जापान से लेकर आए थे, लेकिन उस समय इंडिया में अवेलेबल नहीं थे ये प्रोडक्ट्स। लेकिन अब इंडिया में अवेलेबल हो गए हैं, इंपोर्ट करके आ रहे हैं, जैसे भी आ रहे हैं, लेकिन काफ़ी बढ़िया क्वालिटी प्रोडक्ट्स हैं, आपको बिल्कुल कंसिडर करना चाहिए। ग्रिप वगैरह के लिए इनने आप देखोगे ऐसे डिम्पल्स बना रखे हैं इस पर छोटे छोटे, तो वो काफ़ी बढ़िया है।
और ग्रिप बहुत स्ट्रॉन्ग रहती है, बिल्कुल लीकेज का तो कोई चांस ही नहीं रहता इसमें, क्योंकि कभी कभार हमारे पुराने जो थे इन सब में लीकेज भी हो जाती थी। हमने और बेटर क्वालिटी के भी ख़रीदे, लेकिन उसमें भी यार उतना गर्म नहीं रह पाता था खाना। अगर आपका मान लो सुबह नौ बजे खाना पैक हो रहा है और आप तीन ढाई तीन बजे खा रहे हो, तो छः घंटे के अंदर हल्का सा, मतलब इसमें तो इतना खौलता गर्म आता है कि भाई आप सीधा एकदम नहीं रख सकते, ऐसा लगेगा बिल्कुल घर पे बैठकर आप खाना खा रहे हो। एक्चुअली उतना उतना ज़्यादा गर्म रहता है। तो काफ़ी सारे साइजेस में आप देख सकते हो हमारे पास चार हैं। तो यूजुअली हम कैसे यूज़ करते हैं कि चार पांच जने जब जाते हैं ऑफिस तो उसमें सीधा आप सेवन पॉइंट सेवन फाइव लीटर्स में हम अपनी सारी दाल भर भर लेते हैं। और अगर आपको छोटी रिक्वायरमेंट है आप छोटा भी भर सकते हो, तो आप छोटे में दाल भर लो अगर एक ही जना जा रहा है तो। तो पॉइंट सेवन फाइव लीटर्स में हम अपनी पूरी दाल वगैरह भर लेते हैं और छोटे वाले में सूखी सब्जी हो जाती है। और इसके अलावा जो आपके पराठे वगैरह हैं या रोटियां हैं वो इसके अंदर ही पैक कर देते हैं हम। तो बस तीन आइटम जाते हैं, इतना बड़ा ले जाने से बेटर है कि तीन छोटे छोटे आइटम ले जाएं और इसको आराम से यूज़ कर सकते हो। स्पून्स वगैरह अलग से, प्लेट्स वगैरह अलग से अवेलेबल ऑलरेडी होती हैं। तो ये बहुत अच्छा, बहुत कूल आइटम है, आपको देखना चाहिए। अगर आपने नहीं खरीदा है तो आप ट्राई करिए इसको लेने का। तीन कंपनियां जो मेरे को पसंद आती हैं पर्टिकुलरली, ZOJIRUSHI, TIGER और थर्मोस। एक और कंपनी है थर्मोस, जिसको जो मेरे पास प्रोडक्ट नहीं है अभी तक, मौका नहीं मिला मेरे को उसको खरीदने का, क्योंकि I am very satisfied with these products. और अलग अलग साइजेस हैं, आप लिंक दे सकते हो, लिंक में दे, देख सकते हो, मैंने लिंक्स में मेंशन कर रखा है साइज़ क्या क्या अवेलेबल है और आपको आपकी नीड से कौन सा है। अगर आप स्टार्ट करना चाहते हो इसको यूज़ करना तो I would recommend छोटा प्रोडक्ट खरीदो एक, छोटा खरीदने के बाद आप उसको यूज़ करो आराम से और फिर बेटर बेटर पे जाते रहो अगर आपको नीड लगती है तो। एकदम मैसिवली गर्म खाना मिलेगा आपको, मज़ा आ जाएगा खा के। तो यही मैं बताना चाहता था इस वीडियो में। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर दें, सब्सक्राइब कर दें मेरे चैनल को, क्योंकि मैं इस तरह की वीडियो लेके आते रहता हूं। अभी तक आपने अगर मेरी कोरेल वाली वीडियो नहीं देखी है तो वो वाली वीडियो भी देख लीजिए, क्योंकि वो भी काफ़ी यूज़फुल प्रोडक्ट है। और अगर मतलब प्लेट्स के बारे में प्रोडक्ट है, लेकिन बहुत हैंडी, बहुत बढ़िया प्लेट्स हैं कोरेल वाली, जो अनब्रेकेबल नहीं है लेकिन ब्रेक रेजिस्टेंट और चिप रेजिस्टेंट है। चिप रेजिस्टेंट मतलब साइड से टूटता नहीं है उसका ग्लास, तो वो बहुत बढ़िया चीज़ है। और टूटता है अगर तो बहुत मुश्किल से टूटता है, काफ़ी मतलब आप डेलिबरेटली तोड़ना चाहोगे तो टूट जाएगा, तो वो चीज़ है। और ऐसा भी देखा है तीस चालीस लाइफ, तीस चालीस साल निकल जाते हैं तब फिर कोरेल आराम से टूटने लग जाता है, हल्का ब्रिटल हो ही जाता है, तो वो भी चीज़ है। लेकिन इन प्रोडक्ट्स के लिए भी अगर देखोगे लाइफ इसकी बहुत ज़्यादा है, ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव ईयर्स की लाइफ है इसकी, आराम से आपका खाना गर्म करते रहेगा। ऑब्वियसली आप टेक केयर करोगे कि गिराओ नहीं, डेंट वेंट ना लगे, तो उससे भी बहुत फ़र्क पड़ता है, क्योंकि काफ़ी सारे ऐसे आते हैं जिनके अंदर जिनके अंदर ग्लास लाइनिंग होती है, इसके अंदर कहीं पर भी ग्लास लाइनिंग नहीं है, पूरी stainless steel की लाइनिंग है और पता नहीं क्या इनकी टेक्नोलॉजी है जो सुपर गर्म रखता है।
एकदम हॉट रखता है और आ, बिल्कुल आप इसको कंसिडर कर सकते हो लेना। और इसके साथ जो अंदर लाइनिंग है, काफ़ी जो ग्लास वाले होते हैं वो टूट जाते हैं, जैसे मैंने आपको बताया, बाई चांस गिरो गिरेंगे तो टूट जाएंगे, तो आप इसको बिल्कुल कंसिडर कर सकते हो। तो यही दिखाना चाह रहा था, यूज़फुल प्रोडक्ट है, मेरे को लगा कि अच्छा है, यूट्यूब फैमिली के लिए बताना चाहिए ये प्रोडक्ट, that's why मैं ये वीडियो लेकर आया। और कोई भी डाउट्स हो, कोई भी कमेंट्स हो आपको इससे रिलेटेड, तो बिल्कुल मेरे को मेंशन करिए, जिससे कि मैं आपकी वो रिजॉल्व कर सकूँ डाउट्स को। साइजेस काफ़ी हैं और इन पे सब पे लिखा है कि आप कंटेनर को do not heat the container in the microwave, तो microwave में इसको नहीं डाल सकते हैं, लेकिन कांच में गर्म करके, जैसे मैंने बताया कोरल में आप गर्म करके चाहो तो इसके अंदर पोर कर सकते हो। तो ये माइक्रोवेवेबल नहीं है, ऐसा नहीं कि पूरा उठा के microwave में रख दिया। तो आपको अगर खाना गर्म करना डालना है, सीधा खाना गर्म डाला, यूज़ किया, निकाला और करने के बाद इसको रख दिया। Easy to wash, very user friendly, बहुत सही है। मेरा ये जो प्रोडक्ट है ये मेड इन थाईलैंड है, लेकिन एक्चुअली ये जापानीज़ कंपनी का है, तो जैसे भी ये जहाँ पर भी मैन्युफैक्चर करवाते हैं, लेकिन बहुत बढ़िया प्रोडक्ट है। तो यही बताना चाह रहा था। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर दें। Thank you so much for watching. कोई भी डाउट्स हैं तो feel free to ask me any doubts in the comment section.